नमस्ते बच्चों, आज हम अल्प विराम चिन्ह के बारे में जानेंगे और आप इसे अपनी नोटबुक में भी लिखेंगे। ज़ोई अपना होमवर्क कर रहा था, तभी सनी वहां आ गई।
मुझे अल्पविराम चिन्ह सीखने में मुश्किल आ रही है। क्या तुम मेरी मदद करोगे सनी?
हाँ, ये बहुत आसान है। गैफी ने आज ही मुझे ये सिखाया है। देखो, अल्पविराम का मतलब होता है थोड़ा रुकना।
क्या इसे किसी और तरह से समझा सकती हो?
हाँ बिल्कुल। जब किसी वाक्य के बीच में हम थोड़ी देर के लिए रुकते हैं तो इसे अल्पविराम कहते हैं। इसके लिए वाक्य में अल्पविराम चिन्ह का प्रयोग करते हैं, जिसे कॉमा भी कहते हैं। जैसे बैठो, बैठकर बातें करते हैं। यहाँ मैं बैठो शब्द के बाद थोड़ी देर रुकी, फिर वाक्य को पूरा किया। इसीलिए बैठो शब्द के बाद मैंने अल्पविराम चिन्ह लगाया। फिर उसके बाद वाक्य पूरा होने पर उसके अंत में पूर्ण विराम चिन्ह लगाया। ज़ोई, क्या तुम इस वाक्य में अल्पविराम चिन्ह का प्रयोग कर सकते हो? देखो, वह एक सुंदर फूल है।
ज़ोई सोचता है, बच्चों क्या आप ज़ोई की मदद करेंगे?
तुम देखो, शब्द के बाद थोड़ा सा रुकी और फिर अपना वाक्य पूरा कर लिया। इसीलिए हम देखो के बाद अल्पविराम चिन्ह का प्रयोग करेंगे।
क्या बात है ज़ोई, इसे तुम समझ गए। लेकिन अभी अल्पविराम चिन्ह के बारे में एक और बात समझनी बाकी है।
सनी और ज़ोई आपस में बात कर ही रहे थे कि वहां गैफी आ गई। गैफी ने देखा कि सनी और ज़ोई अल्प विराम चिन्ह के बारे में बात कर रहे हैं।
दोस्तों, क्या तुम्हें पता है कि हम एक वाक्य में एक से अधिक अल्पविराम चिन्ह का उपयोग कर सकते हैं?
वो कैसे?
हाँ गैफी, मुझे भी जानना है।
यदि हम किसी एक वाक्य में तीन या अधिक नामों का उपयोग करते हैं तो उन्हें अलग करने के लिए अल्पविराम चिन्ह का उपयोग करते हैं। जैसे, मुझे आज बाजार जाकर फल, सब्जी, खिलौने और किताबें लानी है। मैंने इस वाक्य में फल, सब्जी, खिलौने को अलग करने के लिए अल्पविराम चिन्ह का प्रयोग किया।
सनी और ज़ोई, क्या तुम मुझे बता सकते हो इस वाक्य में अल्पविराम कहाँ लगेगा? वाक्य है, मुझे खाने में दाल, सब्जी, रोटी और चावल खाना पसंद है।
दाल और सब्जी के बाद।
नहीं, दाल, सब्जी, रोटी तीनों के बाद लगेगा।
बच्चों, आपको क्या लगता है इस वाक्य में मुझे खाने में दाल, सब्जी, रोटी और चावल खाना पसंद है, अल्प विराम चिन्ह कहाँ लगेगा? सनी ने बिल्कुल ठीक पहचाना। इस वाक्य में अल्प विराम मुझे खाने में दाल, सब्जी, रोटी और चावल खाना पसंद है, दाल और सब्जी के बाद लगेगा। सनी और ज़ोई को अल्प विराम चिन्ह के बारे में जानकर बहुत मजा आया। बच्चों, आपके लिए भी स्क्रीन पर कुछ वाक्य दिए जा रहे हैं, उनमें अल्प विराम चिन्ह का प्रयोग करें। अपनी नोटबुक में अल्प विराम चिन्ह का प्रयोग रंगों से करें और अपने दोस्तों और परिवार के साथ अपना उत्तर साझा करें। इस वीडियो में हमने विराम चिन्ह की पहचान करना और लिखना सीखा।